ये psl 2023 का फाइनल है। लाहौर बमुकाबला मुल्तान, टेबल टॉपर और टेबल रनर अप शाहीन बमुकाबला रिजवान। लाहौर ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग की। लाहौर ने छह विकेटों पर 200 रन बनाए। ओपनर्स फखर और मिर्जा ताहिर ने बिलतरतीब चौंतीस गेंदों पर उनतालीस और पंद्रह गेंदों पर तीस रन बनाए। अब्दुल्ला शफीक ने चालीस गेंदों पर पैंसठ रन की शानदार इनिंग्स खेली और शाहीन आफरीदी ने पंद्रह गेंदों पर चवालीस रन की शानदार इनिंग्स खेली। उसामा मीर ने चौबीस रन के एवज तीन विकेटें हासिल की। जवाब में मुल्तान ने अच्छी शुरुआत की। कप्तान रिजवान ने तेईस गेंदों पर चौंतीस और रूसो ने बत्तीस गेंदों पर बावन रन बनाए। आखिरी दो ओवर्स में मुल्तान को पैंतीस रन दरकार थे। हारिस रऊफ ने बाईस रन बनाए। आखिरी ओवर में जमान खान ने एक ओवर में तेरह रन बचाए। खुशदिल ने बारह गेंदों पर पच्चीस और अब्बास आफरीदी ने छह गेंदों पर सत्रह रन बनाए। शाहीन आफरीदी ने इक्यावन रन देकर चार विकेटें हासिल की। यादगार फाइनल लाहौर ने सिर्फ एक रन से जीत लिया। इख्तितामी मैच की तकरीब का खुलासा। शाहीन आफरीदी को शानदार ऑलराउंड कारकर्दगी पर मैच का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया गया। इमाद वसीम को ऑलराउंडर ऑफ टूर्नामेंट का अवार्ड मिला। टूर्नामेंट के बेहतरीन फील्डर का अवार्ड कीरॉन पोलार्ड को दिया गया। मोहम्मद रिजवान ने टूर्नामेंट के बेहतरीन विकेटकीपर का अवार्ड जीत लिया, चौदह आउट। एहसान उल्लाह ने टूर्नामेंट के बेहतरीन बॉलर का अवार्ड जीत लिया, बाईस विकेटें और एक फाइफर। मोहम्मद रिजवान ने टूर्नामेंट के बेहतरीन बल्लेबाज का एजाज़ हासिल किया। एहसान उल्लाह ने प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड अपने नाम किया। psl की तारीख में ये एजाज़ जीतने वाले पहले बॉलर। psl 8 के उभरते हुए खिलाड़ी अब्बास आफरीदी, मुल्तान सुल्तान, तेईस विकेटें, इकानोमी रेट नौ अशारिया चार पाँच। क्रिकेट की रूह पेशावर ज़ल्मी। psl 8 के एम्पायर एलेक्स वार्फ। ये psl 8 का टूर्नामेंट का शानदार इख्तिताम है। खबर यह है कि लाहौर ने सिर्फ एक रन से जीतकर अपने टाइटल का दिफा किया।